भरतपुर के हलेना से आपको बड़ी खबर बतारे जहां नेशनल हाइवे 21 पर सवारियों से भरी बस पलट गई हासे में करीब 35 लोग इसमें घायल हो गए हैं और सुचना के बाद हलेना पूलिस भी मौके पर पहुंची सबी घायलों को हलेना सरकारी अस्पताल में भरती करवा दिया गया है साथी पांच गंभीर घायलों को आपको बता दे कि जिला अस्पताल रैफर कर दिया गया है भरतपुर के हलेना से आपको बड़ी खबर बतारे जहां नैशनल हाईवे 21 पर सवारियों से भरी बस पलट गई सबी घायलों को हलेना सरकारी अस्पताल में भरती करवा दिया गया है 35 लोग इस से पूरी घटना में घायल हो चुके हैं और साथी 5 गंभीर घायलों को जिला अस्पताल के लिए रैफर किया गया है और यह पूरा हाथसा इसलिए हुआ क्योंकि ड्राइवर को नींद आ गई थी जिससे डिवाइडर पर बस चड़ गई और नैशनल हाईवे 21 पर यह हाथसा हो गया